हे गाइस, कैसे हो सब लोग? Welcome back to Apna College. और आज हम करने वाले हैं ऊप्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो कि है polymorphism, राइट? सो polymorphism में इसको समझते हैं क्या होता है ये। Poly means many and morphism means forms, right? So एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए एक लड़का है, ठीक है, वो सेम टाइम पे बेटा भी है और सेम टाइम पे फादर भी है, तो उसके कई सारे फॉर्म्स हो सकते हैं। एक और एग्जांपल देखिए, जैसे कि आपका कार्बन है, उसके बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं। कभी वो ग्रेफाइट में एग्जिस्ट करता है, कभी वो डायमंड में एग्जिस्ट करता है, कभी वो सी ओ टू गैस में एग्जिस्ट करता है, right? So that is all about polymorphism. So एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, मान लीजिए कि राहुल की बहुत सारी हॉबीज़ हैं, ठीक है, तो उसकी हॉबीज़ की अलग अलग फॉर्म्स हो सकती है कि कभी वो डांसर बहुत अच्छा हो सकता है, कभी वो गिटारिस्ट बहुत अच्छा हो सकता है, कभी वो स्विमर बहुत अच्छा हो सकता है, और कभी वो कोडर बहुत अच्छा हो सकता है। बट कोडर तो वो बहुत ही अच्छा होगा और हर टाइम ही अच्छा होगा क्योंकि वो अपना कॉलेज का स्टूडेंट है। सो अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ polymorphism, ठीक है। सो polymorphism के मोटे मोटे दो टाइप होते हैं। पहला होता है आपका कंपाइल टाइम, दूसरा होता है आपका रन टाइम। कंपाइल टाइम के फर्दर दो टाइप्स होते हैं, पहला होता है फंक्शन ओवरलोडिंग, दूसरा होता है ऑपरेटर ओवरलोडिंग। और रन टाइम polymorphism हम अचीव करते हैं basically in our function overriding, और उसमें हमारे वर्चुअल फंक्शंस काम आते हैं, ठीक है। सो फंक्शन ओवरलोडिंग को देखते हैं क्या होता है। So when there are different functions with the same name but have different number of arguments और डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्गूमेंट्स, समझ रहे हो, तो उस केस में फंक्शन ओवरलोडिंग लग जाती है, क्योंकि अगर सेम नाम के फंक्शंस हैं तो उसमें डिफर कैसे करेंगे, जब उसमें कोई तो डिफरेंस होना चाहिए, तो या तो नंबर ऑफ आर्गूमेंट्स में डिफरेंस आ जाए या फिर टाइप ऑफ आर्गूमेंट में डिफरेंस आ जाए। दूसरा होता है हमारा ऑपरेटर ओवरलोडिंग। ऑपरेटर ओवरलोडिंग में क्या सीन है कि एक एग्जांपल लेते हैं प्लस ऑपरेटर का। तो नॉर्मली जो हमारा प्लस ऑपरेटर होता है वो दो इंट वैल्यूज को जोड़ता है, लेकिन अगर आपने एक कॉम्प्लेक्स नंबर की क्लास बनाई है, अब आपको दो कॉम्प्लेक्स नंबर जोड़ने हैं, तो आपको प्लस ऑपरेटर को ओवरलोड करना पड़ेगा उस क्लास में और फिर उसकी फंक्शनैलिटी उसमें डिफाइन करनी पड़ेगी। सो ये हो जाता है हमारा ऑपरेटर ओवरलोडिंग। फिर तीसरा आता है हमारा वर्चुअल फंक्शन वाली चीज़। सो ड्यूरिंग इनहेरिटेंस, सो मान लीजिए हमारे बेस क्लास में एक फंक्शन है कुछ एफ यू एन फन नाम का, और सेम फंक्शन हमारा उसकी डिराइव्ड क्लास में भी है। सो, कभी-कभी जब हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो हमारा जो कंपाइलर होगा कंफ्यूज हो जाएगा कि यार मैं किसको लूँ, ठीक है। तो उसके लिए हम वर्चुअल कीवर्ड यूज़ कर लेते हैं। तो जिसके आगे वर्चुअल लग जाता है तो वो वाला फंक्शन कॉल नहीं होता, जिसके आगे नहीं लगा होता वो कॉल हो जाता है। बेसिकली हम बेस क्लास के फंक्शन में वर्चुअल कीवर्ड लगा देते हैं। So let's code it guys, और समझेंगे कोड के द्वारा कि क्या होता है हमारा polymorphism. सो हम अपने कोड एडिटर में आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं फंक्शन ओवरलोडिंग। फंक्शन ओवरलोडिंग के लिए हम सबसे पहले एक अपनी क्लास बना लेते हैं, क्लास Apna College, और उसमें अपने पब्लिक एरिया में क्या डिफाइन कर लेते हैं, तीन फंक्शन डिफाइन करते हैं सेम नाम के, ठीक है। और फंक्शन का हम नाम रखेंगे फन, सो वॉइड फन। इसमें हम कोई आर्गूमेंट नहीं ले रहे, ठीक है। तो इसमें हम लिख देंगे C out I am a function with no arguments, ठीक है। एक और फंक्शन बनाते हैं वॉइड फन ही नाम का, उसमें एक आर्गूमेंट लेंगे इंट नाम का, ठीक है। सो इंट, सॉरी इंट का, इंट डेटा टाइप का, और इसमें हम लिख देते हैं C out I am a function with int argument, ठीक है। एक और फंक्शन बनाते हैं जिसमें हम एक डबल का ले लेंगे argument, so void fun double x C out I am a function with double argument, ठीक है। सो ये हमारी क्लास कंप्लीट हो चुकी है। हम अपने मेन फंक्शन में एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे इस क्लास का। उसके लिए हम सबसे पहले क्लास का नेम, देन जो हमें आइडेंटिफायर रखना है ऑब्जेक्ट के लिए ओबीजे रख लेते हैं, ठीक है। सो अब हम कॉल करते हैं तीनों फंक्शन एक ही बार, ठीक है। So OBJ dot fun, right. So ये हमारा पहला फंक्शन कॉल हो जाएगा जिसमें कोई आर्गूमेंट ही नहीं है। सो ओबीजे डॉट फन, इसमें चार डाल देते हैं। सो जिसमें हमारा इंट वाला है आर्गूमेंट वो कॉल हो जाएगा इसमें फंक्शन, और एक और डालते हैं OBJ dot fun six point two, ठीक है। सो इसमें हमारा तीसरा वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा जिसमें हमारा डबल आर्गूमेंट है, बेसिकली डबल डेटा टाइप का आर्गूमेंट है। सो इसको सेव करते हैं, लेट्स रन इट। सो जैसे कि हम देख सकते हैं पहला हमारा है I am a function with no arguments, then I am a function with int argument, then आया हमारा I am a function with double argument. So ये था हमारा फंक्शन ओवरलोडिंग। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट कोड की तरफ जो कि होगा ऑपरेटर ओवरलोडिंग का। सो ऑपरेटर ओवरलोडिंग के लिए हम एक सिंपल सी क्लास बनाएंगे कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए। सो क्लास कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इसमें हम दो चीज़ें लेंगे, एक हमारा रियल जो उसका पार्ट होता है और एक imaginary part. So int, so ये हम प्राइवेट में ले लेंगे, मतलब बेसिकली प्राइवेट सेक्शन में हम डाल देंगे इंट रियल और इमेजिनरी, ठीक है। ये हमने डिफाइन कर ली। देन पब्लिक में हम क्या डालेंगे, हमारे सारे मेंबर फंक्शंस। मेंबर फंक्शन डालने से पहले हम एक अपना कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लेते हैं क्लास का। So complex, so int r int I, then real part में डाल देंगे आर और इमेजिनरी पार्ट में डाल देंगे हमारा आई, ठीक है। ये हमारा कंस्ट्रक्टर बन गया। देन हम ऑपरेटर ओवरलोड का कोड लिखेंगे, ठीक है। सो उसके लिए सबसे पहले क्लास का नाम कॉम्प्लेक्स, देन ऑपरेटर कीवर्ड, और जिस ऑपरेटर को हमें ओवरलोड करना है वो ऑपरेटर हमने लिखा और फिर हमने वो ऑब्जेक्ट लिया बाय रेफरेंस, ठीक है। So complex const ampersand object, so ये हमने बाय रेफरेंस लिया है, ठीक है। जब भी हम एंड करके कोई चीज़ लेते हैं तो उसका मतलब होता है हमने बाय रेफरेंस लिया। तो कॉम्प्लेक्स रिजल्ट कि हमारा ये रिजल्ट स्टोर करेगा, और रिजल्ट में हमारा क्या आएगा कि भाई रिजल्ट डॉट इमेजिनरी पार्ट वो हो जाएगा करंट का इमेजिनरी पार्ट, राइट, प्लस जो मेरा ऑब्जेक्ट है उसका इमेजिनरी पार्ट, ठीक है। ऐसे ही मेरा रिजल्ट का रियल पार्ट क्या हो जाएगा, करंट का रियल पार्ट प्लस ऑब्जेक्ट का रियल पार्ट, ठीक है। और लास्ट में हम रिटर्न कर देंगे रिजल्ट। सो हमारा ऑपरेटर ओवरलोड हो गया। उसके बाद एक और मेंबर फंक्शन बनाते हैं प्रिंट करने के लिए, राइट। सो वॉइड डिस्प्ले, तो उसमें हम क्या करेंगे, बेसिकली अपना कॉम्प्लेक्स नंबर जो है वो आउटपुट कर देंगे, C out real plus iota imaginary part, right. तो अपने मेन फंक्शन में अब चलते हैं। तो ये हो गई हमारी class complete. So main function में हम अपने दो कॉम्प्लेक्स नंबर डिफाइन करते हैं, complex C one, real part इसका रख लेते हैं ट्वेल्व और इमेजिनरी पार्ट रख लेते हैं सेवन, ठीक है। और दूसरे कॉम्प्लेक्स नंबर का हम रखते हैं रियल पार्ट सिक्स और इमेजिनरी पार्ट इसका भी सेवन रख लेते हैं, ठीक है। फिर एक नया कॉम्प्लेक्स नंबर बनाते हैं सी थ्री, जो कि होगा इन दोनों का एडिशन, C one plus C two, right, और सी थ्री को हम कर देंगे डिस्प्ले, देन लास्ट में return zero, right. So let's save it, run it. So हमारा कुछ एरर आ रहा है, वो देखते हैं क्या आ रहा है। सो इसको जो इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ हैं वो एक बार डाल के ट्राई करते हैं। Let's save it, let's run it. So हमारा एरर ये था कि हमने क्लास में जो कॉम्प्लेक्स डिफाइन किया था, क्लास कॉम्प्लेक्स डिफाइन की थी, उसका सी कैपिटल नहीं लिखा था और बाकी जगह हर जगह हमने सी कैपिटल यूज़ किया था, right. So let's run it guys. So जैसे कि हम देख सकते हैं हमारा जो आउटपुट आ रहा है वो बिल्कुल सही आ रहा है, 18 plus iota 14, so 12 plus 6 18 and 7 plus 7 is 14। So हमने ऑपरेटर ओवरलोडिंग भी देख लिया है। अब हम देखने वाले हैं function overriding, basically virtual functions को यूज़ करके हम कैसे रन टाइम polymorphism अचीव करते हैं, राइट। तो उसके लिए ये पूरा क्लियर करते हैं। सो रन टाइम polymorphism के कोड में हम दो क्लासेस बनाएंगे, एक बेस क्लास और एक डिराइव्ड क्लास, ठीक है। और बेस क्लास और डिराइव्ड क्लास के फंक्शन सेम होंगे, राइट। और फिर कैसे हम बेस क्लास में वर्चुअल कीवर्ड जोड़ के फंक्शन के नेम के आगे रन टाइम polymorphism अचीव करेंगे वो देखते हैं, ठीक है। सो एक बेस क्लास बनाते हैं, क्लास बेस, इसमें पब्लिक में डाल देते हैं अपने मेंबर फंक्शंस। तो सबसे पहले वॉइड प्रिंट, इसमें डालते हैं कि C out this is the base class, base classes print function. Next हम डालते हैं एक और फंक्शन इसमें डिस्प्ले का, ठीक है। सो वॉइड डिस्प्ले, इसमें हम डालते हैं C out this is the base classes display function, right. ऐसे ही हम एक इसकी डिराइव्ड क्लास बनाते हैं, ठीक है। सो क्लास, उसका नाम रखते हैं डिराइव्ड और पब्लिक बेस, ठीक है, बेस क्लास से डिराइव हो रही है। इसके पब्लिक एरिया में डालते हैं अपने member functions. So same name के डालने, सो वॉइड बेसिकली इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, राइट। इधर बेस की जगह डिराइव कर देते हैं, इधर भी बेस की जगह डिराइव कर देते हैं और अपनी मेन क्लास में चलते हैं। सो मेन क्लास में एक बेस क्लास का पॉइंटर बनाते हैं, सो बेस बेस पॉइंटर और एक डिराइव्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, सो डिराइव्ड डी। देन हम बेस पॉइंटर में डिराइव्ड क्लास का एड्रेस डाल देते हैं। सो बेस पॉइंटर में हमने डिराइव्ड क्लास का पॉइंटर डाल दिया, ठीक है। अब हम अपने दोनों फंक्शंस कॉल करेंगे, प्रिंट और डिस्प्ले, ठीक है। बेस पीटीआर, क्योंकि ये पॉइंटर है तो इसमें ये वाला ऑपरेटर यूज़ होगा, इसमें डॉट ऑपरेटर यूज़ नहीं होगा, एरो ऑपरेटर यूज़ होगा। सो प्रिंट, ठीक है, प्रिंट कॉल कर दिया और दूसरा हमने कॉल कर दिया बेस पॉइंटर से डिस्प्ले, ठीक है। तो एक बार देखते हैं क्या प्रिंट होता है, ठीक है। तो हमने बेस क्लास के बाद सेमी कोलन नहीं डाला था, so let's save it, rerun it.
सो ये हमने देखा दोनों में हमारा बेस क्लास का ही फंक्शंस कॉल हो रहे हैं, बट बेस पॉइंटर में तो हमने डिराइव्ड क्लास का ऑब्जेक्ट का एड्रेस डाल दिया था, राइट। सो इसको ठीक करने के लिए, यानी रन टाइम पे हमारा चेंज हो जाए इसका फॉर्म, वो चेंज करने के लिए हम यूज़ करेंगे बेस क्लास के इस फंक्शन के नेम के आगे virtual void print. So let's save it. अब इसको रन करके देखते हैं। सो, हमारा सही चेंज होके आ गया। सो, ये डायनामिकली बाइंड हो रहा है, समझ रहे हो? डायनामिकली बाइंड का क्या मतलब है कि जब हमने at run time, run time पे जब हमने उसको एड्रेस दिया तो वो उसके बाद बाइंड हुआ और उसने उसका एड्रेस लेके फिर उसके हिसाब से उसका फंक्शन एग्जीक्यूट किया। सो आई होप आपको Polymorphism का कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया है। सो ऐसी कोडिंग करते रहिए, अपनी कोडिंग स्किल्स को इंप्रूव करिए, नए नए Algorithm सीखिए। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।